हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है अभिनव कुमार बोहरे भाई और आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अपडेट इस रिगार्डिंग कि बेसिकली एक साइक्लोन का फॉर्मेशन हुआ है बंगाल की खाड़ी के क्षेत्र में और ये जो साइक्लोन है, ये साइक्लोन अपने जो फॉर्मेशन है उसके बाद से जिस डायरेक्शन में इसकी ट्रेवलिंग है, कहा यह जा रहा है कि उड़ीसा के पुरी और जो सागर द्वीप का क्षेत्र है इस एरिया में हिट कर सकता है। साथ ही पश्चिम बंगाल के लिए भी वार्निंग इशू करी गई है और मौसम विभाग द्वारा अन्य क्षेत्रों में भी तैयारी के लिए पहले से अलर्ट और फोरकास्ट जारी कर दिया गया है। आइए सबसे पहले जो साइक्लोन है इसकी लाइव लोकेशन को देखने का और समझने का प्रयास करते हैं। कुछ इस प्रकार से आप देख पाएंगे, ये जो लो प्रेशर सेंटर है इसका फॉर्मेशन इस स्थान पर हो रहा है। यहां आप विंड के डायरेक्शन से अंदाज लगा पाएंगे कि ये जो लो प्रेशर सेंटर है ये किस प्रकार से इंटेंसिफाई हो रहा है इस क्षेत्र में। यहां खींची हुई इस रेखा से आप अंदाज भी लगा पाएंगे कि इस लो प्रेशर सेंटर का जो डायरेक्शन है ये किस दिशा की ओर हमें दिखाई पड़ता है। अगर मैं आपको थोड़ा इंगित करने का प्रयास करूं तो यहां से आप डायरेक्शन थोड़ा इमेजिन कर पाएंगे कि ये डायरेक्शन जो है ये बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है उड़ीसा और उड़ीसा में भी पुरी वाला जो क्षेत्र है उस दिशा में। साथ ही कहा यह जा रहा है कि टॉलरेंस की लिमिट को ध्यान में रखते हुए बंगाल के लिए भी जो वार्निंग अलार्म है ये इशू कर दिए गए हैं, वार्निंग्स और फोरकास्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। यहां बहुत सारे प्रश्न उठते हैं। सबसे पहला, भारत में किस समय पर साइक्लोन का फॉर्मेशन होता है और इस साइक्लोन के लिए हमारी रेडीनेस क्या है। साथ ही यह भी प्रश्न उठता है कि साइक्लोन का एग्जैक्टली फॉर्मेशन किन कंडीशंस के फुलफिल होने पर होता है, इसका नामकरण किसने करा है और इस प्रकार के साइक्लोन किस तरह से ट्रिगर होते हैं। इन सारी चीजों को अभी हम डिटेल में समझने वाले हैं। तो जरा खबर पर हम पहले वापस आए। खबर से मैंने आपको परिचित कराया कि भाई साइक्लोन का फॉर्मेशन हुआ है, नाम है इसका दाना साइक्लोन और यह साइक्लोन बंगाल की खाड़ी के क्षेत्र में निर्मित हुआ है और उड़ीसा की ओर यह अग्रसर है। यही कुछ जानकारी पहले भी दी गई है। साथ ही यह चीज भी मैं आपको बताना चाहूंगा कि चक्रवात की निगरानी हम पहले से कर रहे थे और शुरुआती स्तर पे इसे एक डिप्रेशन की संज्ञा दी गई थी, एक निम्न वायुदाब केंद्र की संज्ञा दी गई थी। पर बीते कुछ घंटों में इस क्षेत्र में हवा की गति के तीव्र होने के साथ ही इस क्षेत्र को अब, यानी कि इस लो प्रेशर एरिया को अब संज्ञा दे दी गई है कि ये एक साइक्लोनिक स्टॉर्म है। हम आगे इस बारे में समझें उसके पहले अगर आप ज्योग्राफी ऑप्शनल के साथ तैयारी करना चाहते हैं तो फिलहाल जो मेगा फेस्टिवल सेल है उसके तहत प्राइजेस में सिग्निफिकेंट डिस्काउंट है। आप मेरे साथ geography as a optional subject भी पढ़ सकते हैं। साथ ही आने वाले वर्षों में 2025, 26 या 27 में आप एग्जाम देने वाले हैं तो आप सभी के लिए हमारे P2I बैचेस प्रतिज्ञा प्लस फॉर्म में अवेलेबल हैं। आप इनका भी पार्ट बन सकते हैं। 2025 के लिए फास्ट ट्रैक बैच है और 26 और 27 के लिए long term batches are available. Discounted price पर अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके लिए एक शानदार मौका है। चलिए हम वापस आते हैं जरा न्यूज पर। तो यहां आप देख पाएंगे कि उड़ीसा और जो पश्चिम बंगाल का क्षेत्र है यहां पर साइक्लोनिक हिट होने की संभावना है। एक शब्द कहा जाता है जिसे कहते हैं लैंडफॉल होना। लैंडफॉल का मतलब है साइक्लोन का जो केंद्र है वो बेसिकली ओशनिक पार्ट में होता है और ये केंद्र यानी कि इसका सेंट्रल जाकर हिट कर सकता है जिस जमीनी भाग को, उसे साइक्लोन का लैंडफॉल कहते हैं। इस बात को जान लें कि जिस स्थान पर यह लैंडफॉल होता है वहां पर सबसे ज्यादा तबाही होने की, सबसे ज्यादा नुकसान होने की संभावना होती है। मौसम विभाग द्वारा यह बात बताई गई कि 100% निकासी इसका लक्ष्य रखा गया है, यानी कि जिन जिन क्षेत्रों में संभावना है कि साइक्लोनिक हिट हो सकता है उन क्षेत्रों में 100% सक्सेस रेशियो के साथ लोगों को निकालने की और जो आपदा के कारण नुकसान है उसे मिनिमाइज करने की तैयारी की जा चुकी है। इसके लिए नियर अबाउट 800 जो सुविधा केंद्र है उनकी भी स्थापना और एनडीआरएफ की, हमारी नेशनल डिजास्टर रिलीफ फोर्सेस की नियुक्ति भी वहां उन स्थानों पर की जा चुकी है। यानी कि एक मानवीय दृष्टि से देखा जाए, ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर देखा जाए तो तैयारी हमारे द्वारा की गई है। अब सवाल ये उठता है कि जो चक्रवात दाना है ये बेसिकली जिस क्षेत्र से बिलोंग कर रहा है वहां से कहीं दूर स्थित एक देश के द्वारा इसका नामकरण करा गया है। इसके नामकरण की अगर मैं चर्चा करूं तो यह नाम दिया गया है कतर के द्वारा। इस नाम का अरबी भाषा में शब्द, ये शब्द जो है वो अरबी भाषा से लिया गया है जिसका अर्थ उदारता होता है। यानी कि साइक्लोन का फॉर्मेशन जरूर बंगाल की खाड़ी में हुआ है, पर इसका नामकरण बंगाल की खाड़ी से बहुत सारी डिस्टेंस पर स्थित देश के द्वारा किया गया, जिसे हम दाना के नाम से पुकार रहे हैं। यह अरबी भाषा का एक शब्द है। अगर हम इसी प्रकार से आगे बढ़ें तो यहां आप नोटिस कर पाएंगे कि भाई किसी क्षेत्र में साइक्लोन का फॉर्मेशन होने पर उसके नामकरण के लिए किस पद्धति का उपयोग करा जाता है। इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आज से लगभग लगभग डेढ़ सौ वर्षों पहले से इस बारे में चर्चा थी कि हमें साइक्लोन का नामकरण करना चाहिए, क्योंकि इवन बंगाल की खाड़ी के जैसे एक लिमिटेड एरिया में भी बनने वाले साइक्लोन, अगर हम सीजन की बात करें तो जैसा मैंने यहां पर मेंशन भी किया, Bi-modal पर आधारित है, अर्थात भारत में दो समय ऐसे होते हैं जब साइक्लोन्स का फॉर्मेशन होता है। एक जो मई और जून का समय होता है और दूसरा समय बेसिकली होता है जो अक्टूबर और नवंबर का समय है। यानी कि साल में दो समय आपको भारत, खासकर बंगाल की खाड़ी के क्षेत्र में साइक्लोन बनते हुए दिखाई देंगे। और जब यह सीजन होता है डियर, आप पाएंगे कि उस समय पर साइक्लोन की संख्या साइमल्टेनियसली जो लो प्रेशर सेंटर हैं ये 70 से 90 तक निर्मित हो सकते हैं।
यानी कि एक साथ वो क्षेत्र या वो लो प्रेशर सेंटर जो साइक्लोन का फॉर्मेशन कर सकते हैं, डियर उनका नंबर 70 से 90 तक देखा जाता है। अब इनमें से हर एक साइक्लोन निर्मित नहीं होगा या फिर साइक्लोन का नाम उसे नहीं दिया जाएगा, एक निश्चित स्तर तक की इंटेंसिटी होने पर उन्हें जो है ये नाम दिया जाता है। फाइन, सो, uh, हाँ सर, सो मेक श्योर कि ये साइक्लोन जो है ये इंटेंसिफाई होते रहते हैं। अब प्रश्न ये उठता है इनका नामकरण, तो इनके लिए regional ग्रुप्स का फॉर्मेशन करा गया है। ये regional ग्रुप्स एक स्थान जो कि एक स्थान पर निर्मित साइक्लोन से प्रभावित हो सकते हैं, उनका एक ग्रुप होता है। ऐसे ही भारत का एक ग्रुप है, इसमें आपको जो है वो यमन तक का क्षेत्र, कतर तक का क्षेत्र, ओमान तक का क्षेत्र वाले देश दिखाई पड़ते हैं। उनके द्वारा एक नाम की सूची दी जाती है और उनमें से एक नाम को पिक कर लिया जाता है। जैसा मैंने बताया, ये जो नाम है ये बेसिकली दिया गया है हमारे जो क्षेत्रीय समूह है उसके एक देश के द्वारा। I think आपको क्लियर होगा कि ये नाम जो है वो दिया गया है कतर के द्वारा। अब एक प्रश्न और भी उठता है कि भाई भारत ने या बंगाल की खाड़ी में ही चक्रवातों का फॉर्मेशन क्यों होता है, और जबकि टेम्परेचर अभी कम हो रहा है समय के साथ, उसके बाद भी साइक्लोन का फॉर्मेशन कैसे? तो यहां कुछ इसेंशियल कंडीशंस हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। साइक्लोन के फॉर्मेशन में सबसे पहली बात आपको याद रखना है कि सागरी सतह का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास हो या उससे ज्यादा हो। सेकेंडली, विंड का डायरेक्शन और उसका मोशन, यह काफी इंपॉर्टेंट होता है। अक्टूबर से नवंबर के बीच का समय ये बंगाल की खाड़ी के आसपास के क्षेत्र के लिए मॉइस्ट टाइम है, अर्थात हवा के अंदर नमी ज्यादा है और नमी जो हीट है उसे ट्रैप करती है, अर्थात ये ग्रीन हाउस गैस है। पर्याप्त मात्रा में अभी हवाओं में नमी है, ये नमी की उपस्थिति, साथ ही इस समय पर विंड का डायरेक्शन और मूवमेंट, यह भी बंगाल की खाड़ी में खासा तेज होता है। यानी कि विंड का डायरेक्शन, मोशन, ये अप्रोप्रिएट होना, एयर के अंदर मॉइस्चर यानी कि वो कंटेंट जो हीट को ट्रैप करता है उसका उपस्थित होना, इस एरिया में लो प्रेशर सेंटर्स के फॉर्मेशन के लिए एक हेल्दी एटमॉस्फेयर क्रिएट करता है। और यही कारण है कि अक्टूबर नवंबर के समय हमें इस स्थान पर साइक्लोन्स का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। आपको लो प्रेशर सेंटर मिलेगा, अपवर्ड मूवमेंट होगा, ड्रिफ्ट होगा एयर का, जो कि मैसिव साइज के क्यूमुलोनिम्बस अर्थात कपासी वर्षा मेघों का निर्माण करता है। हाई इंटेंसिटी के साथ आपको विंड मूवमेंट देखने को मिलेगा और साथ ही एरिया में आसपास के क्षेत्र में तीव्र वर्षा देखने को मिलती है। साथ ही इस बात के बारे में भी जानकारी लेते रहिए कि डियर जब इस प्रकार के साइक्लोन्स का फॉर्मेशन होता है, ये सर्ज स्ट्रोम के थ्रू तटीय क्षेत्रों में तीव्र लहरों का निर्माण भी करती हैं। अर्थात ये एक खासा जो है वो कॉम्प्लेक्स सिस्टम होता है और किसी भी क्षेत्र को बड़े स्तर पर प्रभावित करता है।
एक प्राकृतिक आपदा की संज्ञा इसे दी जाती है और इसके लिए अपने माइंड पर कुछ चीजें क्लियर रखिएगा दैट डिजास्टर रिलीफ इसका एकमात्र उपाय है, बिकॉज इस प्रकार के साइक्लोन्स के फॉर्मेशन की हमें जानकारी है, बट इसके मिटिगेशन के लिए हमें जमीनी स्तर पर कार्य करना होता है। और मैं यहां पर एक बात और जोड़ना चाहूंगा दैट उड़ीसा के एरिया में साइक्लोनिक हिट ये मिनिमम डैमेज वाली हो सकती है और उड़ीसा इसके लिए काफी ज्यादा बैकअप भी अपने पास बनाए रखता है। और इसका एक मेजर कारण है कि उड़ीसा के एरिया में आपको जो क्षेत्र है वहां एक थिक मैंग्रोव कवर भी देखने को मिलता है। आई थिंक आप सभी को पता होगा कि उड़ीसा गवर्नमेंट को भी इसके लिए यूएन के द्वारा भी अप्रिशिएट किया गया था। तो एक पॉजिटिव सेंस में भी इस बात को हम देख सकते हैं। आई होप आपके लिए जानकारी महत्वपूर्ण रही होगी। और साथ ही अगर आप आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए AKLIVE कोड का यूज करते हुए मिनिमम कॉस्ट पे कोर्सेस आर अवेलेबल, तो आप इन कोर्सेज का पार्ट बनकर अपनी जर्नी को और भी ज्यादा स्मूथ कर सकते हैं। और अगर आप ऑप्शनल सब्जेक्ट अलग से पढ़ना चाहते हैं तो आपके लिए अक्टूबर बैच अभी अवेलेबल है, आप मेरे साथ geography as a optional subject cover कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day, thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.